राज़ानी जैपूर के राजभवन में श्रीराम कथा कायजन किया जा रहा है, संत विजे कौशल में राज कथा वाचन कर रहे हैं और आज तीसरा दिन पूर्मुख्यमंत्री वसुन्द्रा राजे इस दोरान याँ पर मौजूद हैं कथा वाचन के तीसरे दिन भक्तो की भीड भी उमड़ी है राज़पाल का राज मिश्र के रिदेशन में कथा वाचन किया जा रहा है कथा में पूर्मुख्यमंत्री वसुन्द्रा राजे पहुंची हैं तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जैपूर से एक मकान दिखाई दिया हर्मानी खड़े विवीशन के द्वार के बाहर आई से और इस चिंता में ढूबे हैं ये में क्या लिला देंगा एक और इतना पापाचा मांसर मद्रा का नंगा नृत्य हो रहा है विक्र तवस्था में राच्छत पड़े हुए और एक और ये भगवत भत्त रामायो द्रंकित रहे नवत्लसी का अउरंदत ये क्या लिला हो एक विवीशन के द्वार के बार करें हर्मान्री मन में तरक वितरक कर रहे थे उस इस महें तेजी समय विवीशन जागा के ही समय बोले ते ही समय और जब तक श्री हर्मान्दी विवीशण के द्वार पर नहीं आये थे तब तक विवीशण सो रहा था जागा कब हूँ जागा तक जब साधू द्वार पर आकर खड़ा हो और जब तक हमारे जीवन के द्वार पर घर के द्वार पर नहीं दर के ज्वार पर तो सादू आते हैं। पूर्मुक्य मंत्री मंत्री मंत्र भुपेश यहां पर मौझूद है तमाम अन्य दिग्जिस कथा वाचन कारिक्रम में पहुंचे हैं और पूर्मुक्य मंत्री वस्मुरा राजे खुद इस कारिक्रम का हिस्सा बनी है जैपूर के राजभवन से यह तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां पर संत विजे कौशल महराज पहुंचे हैं कथा वाचन किया जा रहा है और आज तीसरा दिन है ऐसे में तमाम दिग्जिस तो पहुंचे ही हैं लेकिन खासी संख्या में भक्तों की भीड यहां पर उम्र अब उपेश, अशुक परणामी, सुमन शर्मा और अन्यय नेता भी यहां पर मौचूद हैं तो चाहें बीज़िपी हो या फिर कॉंग्रेस हो या फिर अन्यय पातियां हो जब इस सरीगे के कारिक्रम होते हैं जो की समाजिक सरुकार से जुड़े होते हैं तब फिर ना तो काफी संख्या में अन्यय शर्धालू भी मौजूद हैं अन्यय लोग भी यहां पर पहुंचे हैं और कथा वाचन को सुनने के लिए काफी संख्या में आज भी रूम्डी है आज तीसरा दिन है अन्यय लोग भी यहां पर पहुंचे हैं तीसरा दिन है